हेलो गाइस, मेरा नाम है ऋतुब्रत। तो आज हम लोग ना टाटा नेक्सन के एक नया वेरिएंट है उसके बारे में बात करेंगे, XZ plus S करके। डिटेल में बात करेंगे On Road Price और जो भी Features है, बहुत सारा Features है और काफ़ी सारा प्रीमियम टचेस है वो भी बताऊंगा। और हाँ, इसके अंदर आपको जो है सनरूफ मिलता है तो वो भी एक बार चेक करेंगे कि प्रैक्टिकली आप उसे निकल सकते हो, मतलब काम की है या फिर नहीं। बाकी ये वीडियो ना हम लोग जो है भाग्यश्री टाटा मोटर्स के अंदर शूट कर रहे हैं, तो thank you so much. सारा कॉन्टैक्ट डिटेल्स डिस्क्रिप्शन के अंदर आपको मिल जाएगा। बहुत ही सही एम्प्लॉयज़ है, डेफिनेटली आप लोग कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। अच्छा, यहाँ पे सबसे पहले यहाँ पे जो कीस है आप देख सकते हो, दोनों ही आपको जो है रिमोट की यहाँ पे देखने में मिल जाता है चार बटन के साथ। और यहाँ पे हम लोग अनलॉक करते हैं तो आप देख ही सकते हो बहुत ही प्यारा सा आपको जो है इंडिकेटर जलते हुए देखने में मिल जाएगा। लाइट यूनिट बहुत प्यारा मिलता है। फॉलो मी होम का जो Features है, बेसिकली आप जो है हेडलैम्प को ऑन कर सकते हो की से, ये भी मुझे काफ़ी सही लगा। और हेडलाइट का जो थ्रो है बहुत प्यारा है। प्रोजेक्टर के अंदर आपको जो हेलोजन देखने में मिल जाता है। बाकी लुक वाइज ना मुझे ये हेडलैम्प बहुत सही लगता है। फ्रंट का लुक ही पूरा चेंज कर दिया टाटा ने, बहुत सही लगता है। बहुत ना एक अप मार्केट एसयूवी का एक फील डेफिनेटली आपको यहाँ पे देता है। फॉग लैम्प आप देख सकते हो नॉर्मल यहाँ पे आपको हेलोजन के अंदर मिलता है। और जो हाउसिंग है वो भी काफ़ी सही है। एंड ईयर कर्टेन्स आपको जो है देखने में मिल जाता है। बाकी लुक वाइज तो मतलब क्या ही, फ्रंट प्रोफाइल ना नेक्सन का मुझे अभी का खास करके इस वेरिएंट का मुझे बहुत प्यारा लगता है। और यहाँ पे आप देख सकते हो पियानो फिनिश के अंदर जो टाटा का बीच में क्रोम का लोगो है ना, बहुत ही प्यारा है। एक चीज़ मैं डेफिनेटली कहूँगा, अभी के जो टाटा कार्स आ रहे हैं ना, इसके अंदर जो फिनिशिंग है, छोटा छोटा टचेस है, वो बहुत ही सही से यहाँ पे करा जाता है। तो obviously good work to Tata. Obviously देश का कार है तो उतना तो है। 209 mm का ग्राउंड क्लियरेंस मिलता है, तो आपको पता ही है बहुत ही मतलब आपको जो है अच्छा खासा ग्राउंड क्लियरेंस मिलता है। अगर आपको लॉन्ग ट्रिप्स करना है तो कोई भी यहाँ पे दिक्कत नहीं आपके लिए डेफिनेटली नहीं होगा। एलॉयज देख सकते हो, बहुत ही प्यारा सा डायमंड कट के अंदर मिलता है। 215 60 R16 आपको जो है एलॉयज देखने में मिल जाता है चारों। बाकी लुक वाइज मुझे काफ़ी अच्छा मतलब सही लगता है, काफ़ी मतलब ज़्यादा नहीं यहाँ पे डिज़ाइन नहीं है, बाकी स्टिल मुझे फिर भी मतलब एक सिंपल सा लुक के अंदर काफ़ी एक अच्छा सा क्लीन लुक मिलता है। नीचे आप फिर से एक बार ग्राउंड क्लियरेंस देख सकते हो, साइड का प्रोफाइल देख सकते हो, व्हाइट कलर के अंदर आपको जो है एक लाइन देखने में मिल जाता है। ये चीज़ पीछे भी मिलता है। डोर हैंडल्स जो है वो आपको बॉडी कलर में ही मिलता है। ORVMs आप जो है ना इलेक्ट्रिकली एडजस्ट फोल्ड वो सारा चीज़ कर सकते हैं। एक बार साइड से जो व्यू है वो यहाँ पे देख सकते हो। जो कलर है वो मुझे ये बहुत प्यारा लगा। फॉलिएज ग्रीन करके टाटा कहता है, खास करके नेक्सन के अंदर ना ये चीज़ काफ़ी अच्छा लगा। मतलब डार्क कलर ना थोड़ा सा एसयूवी के अंदर मुझे मतलब अच्छा लगता है, थोड़ा सा गंदा रहेगा। बाकी यहाँ पे आप लैम्प देख सकते हो, टेल लैम्प जो है एलईडी के अंदर ही मिलता है। टेल लैम्प का भी यहाँ पे जो यूनिट है वो भी यहाँ पे काफ़ी बल्कि साइज़ के अंदर ही आपको यहाँ पे मिलता है। बाकी वही वाइट लाइनिंग यहाँ पे भी आपको देखने के अंदर मिल जाता है। हाँ, एक और चीज़ मैं यहाँ पे डेफिनेटली ऐड ऑन करूँगा, जो बीच में नेक्सन का यहाँ पे मतलब बैजिंग या फिर लोगो जो भी कहो वो दिया गया ना, वो काफ़ी सही लगता है। यहाँ पे आप जो हमारा डिफॉगर है रेयर का वो देख सकते हैं। बाकी हाई स्टॉप ब्रेक लैम्प देखने में मिल जाता है। ऊपर आप शार्क फिन एंटीना देख सकते हैं। रूफ में रूफ रेल्स है तो उस वजह से कार ना बाजू से मतलब थोड़ा सा ऐसे बल्कि बल्कि लगता है। एसयूवी के अंदर ये चीज़ तो अच्छा लगता ही है डेफिनेटली। बाकी पीछे से भी लुक वाइज मुझे पर्सनली अच्छा लगा। और हाँ, अगर आप सामने देखते हो ना इस कार को, खास करके शोरूम के अंदर, तो ये काफ़ी आपको ना ऐसे बल्कि वाला फील डेफिनेटली आएगा। रेयर बम्पर की बात करें तो डुअल कलर के अंदर मिलता है। एंड हाँ, यहाँ पे भी आपको रेयर पार्किंग सेंसर मिलता है। बाकी जो लाइट्स है रेयर के अंदर नंबर प्लेट का, वो आपको जो है व्हाइट कलर के अंदर मिलता है। तो ये चीज़ भी एक प्रीमियमनेस का तो कहीं ना कहीं है ही। यहाँ पे आपको बूट के अंदर रिक्वेस्ट सेंसर का ऑप्शन मिल जाता है। बाकी आप रिमोट से भी इसको अनलॉक कर सकते हो और Interior के अंदर डैशबोर्ड के अंदर भी वो ऑप्शन मिलता है। पर्सनल Interior देख सकते हैं। 350 लीटर का बड़ा सा आपको बूट मिलता है और स्क्वायर शेप के अंदर है, तो आप एक के ऊपर ऊपर मतलब जो बैग्स है वो रख सकते हैं। यहाँ पे आप देख सकते हो काफ़ी वाइड है। और यहाँ पे जो है टायर प्रेशर वाला जो मशीन है, मतलब आप हवा फील कर सकते हो, ये टाटा दे देता है, जो हम लोग जो है आफ्टर मार्केट खरीदते हैं, तो बहुत सही चीज़ है। और स्टेपनी आप देख सकते हो स्टील व्हील के अंदर है, लेकिन ये जो है आर सिक्सटीन है, मतलब फुल साइज़ का है, सेम साइज़ का है। तो अगर आप मतलब ये चला के भी लगा के भी चला सकते हो, मतलब सॉरी। बाकी तो यार लुक वाइज काफ़ी सही है। थोड़ा बहुत आपको लोडिंग लिफ्ट फॉर श्योर मिलेगा, आप देख सकते हो, बट बहुत ही कम है। एसयूवी के अंदर थोड़ा सा ज़्यादा ही मिलता है, पार्शियल देख सकते हो। यहाँ पे भी थोड़ा बहुत सामान आप रख सकते हो अगर आप मतलब लॉन्ग ट्रिप के अंदर जा रहे हैं तो फिर आ, तो हाँ, ये भी एक सही चीज़ रहेगा। बाकी बूट मतलब बॉडी आपको पता ही है, ये चीज़ कोई बोलने की एक्स्ट्रा ज़रूरत नहीं है, बहुत हैवी है, बहुत सही से मतलब लोहा भर के डाला गया है। और आपको तो पता ही है फाइव स्टार लेके आया है, अपना कार है, अपना देश का कार है। एंड रिक्वेस्ट सेंसर आपको जो है डोर ड्राइवर साइड डोर के अंदर देखने में मिल जाता है। और जो मिरर से आप देख सकते हो, जैसे ही आप लॉक करते हो वो बंद मतलब ऑटोमेटिकली इलेक्ट्रिकली फोल्ड हो जाता है। एंड वर वी के अंदर आप जो इंडिकेटर है वो देख सकते हो। बॉडी कलर के अंदर काफ़ी अच्छा लगता है जो डोर हैंडल्स है। अच्छा, यहाँ पे डोर का जो कलर है, मतलब Interior का कलर आप देख सकते हो, आपको जो है यहाँ पे बेज कलर, ब्लैक और पियानो फिनिश के अंदर मिलता है। वर को आप यहाँ से कंट्रोल कर सकते हो। और हाँ, ये वाला चीज़ काफ़ी सही लगता है, जो क्रोम है ना एकदम से आपको जो है अच्छा मतलब एक प्रीमियम टच फील कराता है। बहुत ज़्यादा क्रोम नहीं है, एकदम लिमिटेड है, लेकिन बहुत सही लग रहा है, प्रीमियम वाला फील एक देता है। ये पियानो फिनिश भी काफ़ी सही है। चारों पावर विंडोज आपको देखने में मिल जाता है। सेंट्रल लॉकिंग ऑब्वियसली आपको कार के अंदर देखने में मिलता है। और यहाँ पे आपको फैब्रिक मिलता है। तो हाँ, ये भी काफ़ी एक सॉफ्ट टच आपको ना देता है, जहाँ पे आप टच करते हो वहाँ पे ही बेसिकली आपको जो है सॉफ्ट टच देखने में मिल जाता है। यहाँ पे सेफ्टी लैंप है, रात को अगर आप डोर्स खोलते हो तो ये रेड कलर के अंदर बेसिकली ग्लो होता है, तो मतलब हंड्रेड मार्क्स क्या दूँ, उससे ज़्यादा ही देना पड़ेगा सेफ्टी के अंदर। ये सब चीज़ें ना मेनली बड़े कार के अंदर मिलता है। यहाँ पे आप देख सकते हो थोड़ा सा अगर कॉइन रखना है, बाकी कितना ज़्यादा यारी है कैबिन देख सकते हो। ड्राइवर साइड के अंदर आपको यहाँ पे भी थोड़ा बहुत स्ट्रक्चर्स देखने में मिल जाते हैं, ये चीज़ कंटिन्यू है बेसिकली। बाकी क्रोम तो देख ही सकते हो इस इवेंट्स के अंदर।
तो एक ओवरव्यू सबसे पहले आप आप देख सकते हो। और हाँ, स्टार्ट स्टॉप बटन देखने में मिल जाता है इल्यूमिनेशन के साथ, रात में कोई दिक्कत नहीं है। और प्यारा सा आपको एनिमेशन मिलता है एमआईडी के अंदर, कोई भी दिक्कत आपको नहीं है। और यहाँ से आप जो है एमआईडी को आ, मतलब जो सेटिंग्स है या फिर जो भी मोड्स है देख सकते हो। सारा बहुत सारा आपको जो है यहाँ पे इन्फॉर्मेशन देता है ये वाला एमआईडी। बाकी स्टीयरिंग व्हील देख सकते हो, राइट साइड के अंदर आपको क्रूज कंट्रोल मिलता है एंड लेफ्ट के अंदर ऑब्वियसली ऑडियो वाला जो कंट्रोल होता है, स्टीयरिंग माउंटेड कंट्रोल, वो सारा चीज़ें मिलता है। और जो कीज़ है ना काफ़ी सही है, मतलब काफ़ी क्लिकी है, तो अच्छा लगता है। राइट साइड में लाइट का सारा कंट्रोल मिलता है और हेडलाइट मतलब आपको पता ही है। बाकी लेफ्ट के अंदर आपको जो है जो हमारा वाइपर्स है सामने या फिर पीछे वो मिलता है। बोनट काफ़ी मतलब बड़ा वाला बोनट मिलता है जो कि एसयूवी के अंदर होना चाहिए। और बोनट ना बहुत प्रॉपरली दिखता है, मतलब खास करके नेक्सन का ये चीज़ कहूँगा। बाकी आप वैनिटी मिरर्स मतलब नहीं मिलता है ऑब्वियसली, ड्राइवर साइड के अंदर टाटा नहीं देता है। और को पैसेंजर साइड में आपको मिरर्स देखने में मिल जाता है सनवाइजर्स के अंदर, एंड माइक मिलता है ऑब्वियसली, और सनरूफ का कंट्रोल। म्यूजिक सिस्टम की बात करें ना तो मुझे ये वाला सिस्टम काफ़ी अच्छा लगता है, बहुत ज़्यादा बड़ा भी नहीं है और एकदम प्रॉपर साइज़ का मैं कहूँगा। एंड्रॉइड ऑटो एप्पल कारप्ले मिलता है, आठ स्पीकर्स मिलता है कार के अंदर, बहुत प्यारा सा म्यूजिक सिस्टम मिलता है और बहुत ही सॉफ्ट मटेरियल आपको फील होगा। यहाँ पे ना एक मस्त सा डिज़ाइन है, मतलब जो आपको फ्रंट में भी मिलता है, सीट्स के अंदर भी मिलता है, ट्रायंगल डिज़ाइन करके कहता है टाटा। ग्लो बॉक्स आप देख सकते हो, कूल ग्लो बॉक्स मिलता है, काफ़ी बड़ा वाला ग्लो बॉक्स है, ये चीज़ मैं फॉर श्योर कहूँगा। यहाँ पे आप एसी वेंट्स एंड जो हैजर्ड लाइट है वो यहाँ पे आपको देखने मिल जाता है सेंटर के अंदर। बाकी यहाँ पे आप देख सकते हो पियानो ब्लैक फिनिश के अंदर क्रोम में नेक्सन लिखा हुआ है, ये चीज़ मुझे काफ़ी सही है, एक एड ऑन लगा। आ, बीच में आप जो एसी का कंट्रोल है वो देख सकते हो, ऑटोमेटिक क्लाइमेट कंट्रोल मिलता है। एसी काफ़ी इफेक्टिव है, वैसे मैं बहुत ज़्यादा चेक तो नहीं करा बट हाँ शोरूम के अंदर जितना चेक करा ये चीज़ मैं आपको आ, वो चीज़ कहूँगा। बाकी यहाँ पे आप देख सकते हो सारा कंट्रोल्स है। एंड नेक्सन के अंदर ना आपको जो है सिक्स प्लस रिवर्स का गियर मिलता है बेसिकली, तो ये एक सही चीज़ है। और सेफ्टी वाला नॉब मिलता ही है जब भी आप रिवर्स लगाओगे तो। कैमरा यहाँ पे अगर चेक करें तो ठीक ठीक क्वालिटी मैं कहूँगा, बेस्ट भी नहीं कहूँगा और ख़राब तो ये है नहीं। बाकी प्रॉपरली सेंसर्स काम करता है तो बहुत सही रहेगा अगर आप मतलब नए नए चला रहे हो ये कार भी। बाकी नीचे आपको स्पेस मिलता है, ट्वेल्व वोल्ट जो सॉकेट है वो मिलता है, एंड यूएसबी एक है, प्लस आपको एक ऑक्स का भी ऑप्शन मिलता है। हाँ, यहाँ पे आप देख सकते हो तीन जो है ड्राइविंग मोड्स देखने में मिल जाता है और ये चीज़ शो भी करता है जब भी आप चेंज करते हैं। बाकी हाँ, हाँ ये भी एक सही चीज़ है, तो आपको जो मोड लगे आप चला सकते हो। नीचे आपको जो है कप होल्डर मिलता है, वो भी एक मतलब प्रॉपर लॉक के साथ, मतलब आप इसको बंद भी कर सकते हो, तो ये भी एक सही चीज़ रहेगा। प्रॉपर पियानो फिनिश ये बीच वाले सेंटर एलिमेंट के अंदर मिलता है। आर्मरेस्ट के अंदर यहाँ पे जो है काफ़ी डीप स्पेस है, लेकिन थोड़ा सा छोटा है बट सही है। और आर्मरेस्ट भी काफ़ी कंफर्टेबल है, काफ़ी आगे तक है।
और स्टीयरिंग को जो है आप अपने हिसाब से एडजस्ट कर सकते हैं, तो इसमें भी आपको कोई दिक्कत नहीं होने वाला। अब एक बार सनरूफ चेक करते हैं। तो यहाँ पे आपको सबसे पहले तो बटन देखने में मिल जाता है, आप इसको जो है ऑब्वियसली अपने हिसाब से एडजस्ट कर सकते हो। पीछे वाला एरिया अगर आपको सिर्फ उठा के रखना है वो भी आप कर सकते हो। ऑब्वियसली ये वाला Features भी यहाँ पे मिलता है। हम लोग एक बार खोल देते हैं सबसे पहले तो सनरूफ। तो आप एक बार ना अपने हिसाब से देख सकते हो सबसे पहले तो स्पेस। अभी अगर भाई को मैं एक बार डेफिनेटली कहूँगा निकल के बताने के लिए स्पेस, तो हम लोग बाहर से एक बार चेक करते हैं। आप देख सकते हो नीचे से प्रॉपरली कंफर्टेबली भाई यहाँ पे निकला हुआ है और पीछे भी ज़्यादा यहाँ पे ना टच नहीं हो रहा है। ये जो चीज़ भाई ने मुझे कहा वो आपको मैं यहाँ पे पास थ्रू कर रहा हूँ। तो हाँ, कंफर्टेबली आप निकल सकते हो। आ, मेरे हिसाब से ये सही साइज़ का है, खास करके इस सेगमेंट की बात करें तो आप अपने हिसाब से भी एक बार देख सकते हो। बाकी कभी भी अगर इस कार के अंदर बाहर ट्रिप का ऑप्शन मिले तो मैं आपको फॉर श्योर कहूँगा कि प्रैक्टिकली कितना ज़्यादा सही रहेगा, बट हाँ अभी के लिए परफेक्ट ये रहने वाला है। रेयर में स्पेस की बात करें सबसे पहले एक बार आप जो डोर्स है उसका फिनिशिंग देख सकते हो। सेम आपको फिनिशिंग यहाँ पे भी मिलता है, वही आपको बेज कलर के अंदर जो प्रॉपर है और क्रोम डोर हैंडल्स मिलता है आरवीएम के अंदर, फैब्रिक मिलता है यहाँ पे, तो ये भी काफ़ी एक सही चीज़ है, मतलब एकदम प्रॉपर सॉफ्ट टच। ट्विटर देख सकते हो और पियानो ब्लैक फिनिश के अंदर जो हैंडल्स है वो मिलता है। बाकी मुझे ना ये काफ़ी सही लगा और इस बेज कलर की वजह से काफ़ी एरी लगता है कैबिन। और सीट्स जो है फैब्रिक के अंदर मिलता है, ब्लैक फैब्रिक बट स्टिल काफ़ी एरी लग रहा है। आप अगर चाहो तो यहाँ पे जो है सीट कवर लगा सकते हो। सिक्सटी फोर्टी मिलता है जो सीट है वो मतलब स्प्लिट है, अगर आप ज़्यादा बैग ले रहे हो तो यहाँ पे आप सीट को अपने हिसाब से फोल्ड कर सकते हैं। बाकी स्पेस एक बार चेक करते हैं कैसा है। देखो फर्स्ट इंप्रेशन की बात करें तो बहुत सही सा फ्रंट का एक व्यू मुझे मिल रहा है। बाकी भाई का जो हाइट है ना यहाँ पे रहने वाला है फाइव फीट सिक्स इंचेस के आसपास और ड्राइवर सीट मेरे अकॉर्डिंग है फाइव फीट एट इंचेस। बहुत सारे स्पेस है भाई के पास तो यहाँ पे आप देख सकते हैं। हाँ यहाँ पे अगर मेरा आ, स्पेस की बात करें तो मेरे अकॉर्डिंग फ्रंट ये वाला सीट भी को पैसेंजर सीट भी मेरे अकॉर्डिंग है, तो यहाँ पे आप खुद देख सकते हो बहुत सारे स्पेस मिलता है। और अंडर थाई सपोर्ट मुझे बहुत सही लगा, मतलब काफ़ी सारे एसयूवी या फिर दूसरे कार के अंदर बैठा हुआ हूँ, बट हाँ ये चीज़ मुझे एकदम से क्लिक करा, इस वजह से मैं आपको एड ऑन करूँ। बहुत ही कुछ नहीं और काफ़ी ना कंफर्टेबल वाला सीट है। मुझे नहीं पता इस सेगमेंट के अंदर दूसरे कोई कार के अंदर है कि नहीं, क्योंकि मैंने अभी तक ना एक्स वी थ्री हंड्रेड के अंदर बैठा नहीं हूँ इस वजह से। बाकी मुझे ना एक फर्स्ट इंप्रेशन के अंदर मतलब बैठते ही जो चीज़ आपको फील होगा वो मुझे काफ़ी कंफर्टेबल लगा। लुक वाइज तो बहुत प्यारा लगता ही है, ये चीज़ मैं पहले से बता ही रहा हूँ। बाकी हाँ अब अगर इंजन की बात करें तो दो इंजन ऑप्शन के साथ आता है, 1.2 लीटर टर्बोचार्ज Petrol इंजन जो कि 118 bhp and 170 Nm के टॉर्क निकाल के देता है आपको, और 1.5 लीटर टर्बोचार्ज रेवेटॉन डीजल इंजन जो कि आपको 108 bhp and 260 Nm का टॉर्क निकल के देता है। देखो दोनों इंजन बहुत ही प्यारा है। Petrol इंजन मुझे ज़्यादा बेटर लगता है क्योंकि मैं ना थोड़ा सा ऐसे Petrol इंजन का फ़ैन हूँ। बाकी डीआरएल कितना ज़्यादा प्यारा है इंजन भी देख सकते हो, आपको प्रॉपर यहाँ पे आइसोलेशन मिलता है, जो मतलब पैडिंग जिसे हम लोग कहते हैं।
कोई भी आपको जो है यहाँ पे नॉइज़ नहीं है। बाकी सेफ तो ये कार है ही, बिल्ड क्वालिटी बहुत प्यारा है ही, और आजकल टाटा का सर्विस भी बहुत प्यारा है। देखो मैं एक चीज़ कहूँगा, अगर आपको ना एक मस्त आ, मतलब परफॉर्मेंस वाला कार चाहिए, एक अच्छा बिल्ड क्वालिटी, एक अलग से दिखे माचो वाला लुक के अंदर छोटा सा आपको कार चाहिए ना, मतलब कॉम्पैक्ट ऐसे भी ऑब्वियसली, तो फिर फॉर श्योर आपको ये वाला कार लेना चाहिए। और हाँ, ये वाला वेरिएंट मुझे काफ़ी वैल्यू फॉर मनी लगा, मैंने मतलब जितना भी नेक्सन का वेरिएंट देख के रखा है। अब अगर यहाँ पे On Road Price की बात करें इस कार के पेट्रोल इंजन के साथ मैनुअल वेरिएंट, तो आपको जो है इलेवन लाख एटी सेवन का Bongaigaon के अंदर आएगा। और डीजल की बात करें इस वेरिएंट का तो थर्टीन लाख थर्टी टू थाउजेंड के आसपास आपको जो है ऑन रोड में आएगा। बाकी अगर आपका कोई भी सजेशन है या फिर कुछ भी आपको जानना है कमेंट सेक्शन के अंदर फॉर श्योर आप लोग पूछो। Thank you so much, bye guys.